आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हमारी नई फैकल्टी गार्गी कुंडू का आप स्वागत करें। गार्गी मैम जो हैं वो आपके लिए करंट अफेयर्स के लेक्चर्स लाएंगी और आप उनको प्यार दें जैसा आप हमको देते हैं। तो दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वो कवर करेंगी। फिलहाल इस लेक्चर में हम बात करेंगे, अपनी जो सीरीज चल रही है उसको हम आगे बढ़ाएंगे। और दोस्तों, हम मार्क्सिस्ट फिलोसफी karl marx की बात करने वाले हैं। मजा आ जाएगी। karl marx जिनको एक समय पे भगवान का दर्जा दिया जाता था, एक समय पे दोस्तों हर दस में से पांच छह लोग, यानी कि दुनिया में 50 टू 60 परसेंट लोग एक समय पे मार्क्सिस्ट हुआ करते थे। और आज भी karl marx का सबसे ज्यादा प्रभाव देखने को मिलता है। आज भी आपको karl marx ने एक नई Ideology को जन्म दे दिया ना, उन्होंने तो पूरा क्लास ही बना लिया, ठीक है, देश बन गए karl marx के नाम पे। और आज भी karl marx का जो अस्तित्व है वो बहुत बहुत बड़ा भारत में भी देखने को मिलता है, ठीक है। सीपीआई मार्क्सिस्ट पार्टी है, सीपीआई मार्क्सिस्ट जो बहुत बड़ी पार्टी है और अक्सर इलेक्शन जीतती है। वेस्ट बंगाल में आपको पता ही है सीपीआई थी, और कई बार सेंट्रल में तो नहीं जीता, लेकिन कई बार ये लोग बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। जैसे मनमोहन सिंह की सरकार में सीपीआई के सपोर्ट से ही कांग्रेस सरकार बनी थी। तो karl marx का प्रभुत्व बहुत बहुत बड़ा है। karl marx जब आप पढ़ेंगे तो मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूंगा कि ध्यान से पढ़िएगा, इनकी राइटिंग से आप, आपका ब्रेन वॉश हो जाएगा, क्योंकि karl marx ने जो बोला है वो बिल्कुल रियल है, ठीक। लेकिन हमको बहुत ही न्यूट्रल रह के karl marx को समझना है। karl marx की गलतियां भी बहुत कुछ हैं। बाद में एंटोनी ग्राम्स्की आए, उन्होंने karl marx को थोड़ा, मतलब जिनको नियो मार्क्सिज्म भी बोला जाता है, नई मार्क्सिस्ट फिलोसफी। एनीवे, देखिए, karl marx की बात करें ना तो हमको बहुत कुछ स्टडी करना पड़ेगा, लेकिन मैं आपको कोशिश करूंगा। देखिए, किताब में जो इग्नू की किताब में लिखा है और जो मैंने जितना karl marx को पढ़ा है, उनकी किताबें पढ़ी हैं, वो सब मैं आपको बताऊंगा। लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे हम, हमारा जो लेक्चर है वो मार्क्स पे ही ज्यादा फोकस रहेगा, इसलिए क्योंकि दोस्तों मार्क्स बहुत बड़े हैं, इसमें इनमें पूरी दुनिया बहुत कुछ समा जाएगा। तो हम कोशिश करेंगे कि karl marx तक ही हम सीमित रहें, कंफ्यूज ना हो, क्योंकि मार्क्सिज्म बहुत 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 ब्रॉड है, है ना। अब मैं कोशिश करूंगा कि इन आधे घंटे में आपको सब कुछ समझा दूं, ओके। तो हम शुरू करते हैं मार्क्स को, और इसकी जो pdf है वो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे ले सकते हैं। दोस्तों pdf क्या है, इसमें तो मैंने कुछ लिखा ही नहीं है, मेरे पास वक्त नहीं रहता है दोस्तों, इसलिए मैं डेटा कॉपी करता नहीं हूँ ज्यादा। आप इंपॉर्टेंट पॉइंट्स नोट कर लीजिए और एक दो तीन बार आप लेक्चर को सुन लीजिए, या जब आपका एग्जाम पास है तब इस लेक्चर को सुन लीजिएगा, तो आपको आपके दिमाग में पूरा कंठस्थ हो जाएगा। इतना तो आपको करना ही पड़ेगा, है ना। उसके बाद ट्विटर पे बिल्कुल मुझे फॉलो करिए, लेक्चर की अपडेट्स मिलती रहेंगी। ओके, इतना ही है, इतने ही में मैं आपको बहुत कुछ समझा दूंगा। Unfortunately I am really sorry.
बट समझाने में कोई कोताही नहीं, सब कुछ समझेंगे। सबसे पहले karl marx की बात करते हैं। मार्क्स, karl marx एक इतना बेहतरीन बड़ा नाम, जितनी तारीफ करें हम इनकी कम है। बहुत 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 बड़े फिलोसोफर, जीनियस, एंग्री जीनियस इसको इनको बोला जाता था। Scientific philosopher, economist, philosophy, sociology, हर जगह इनका कंट्रीब्यूशन आपको देखने को मिलेगा। अगर आप नेट जेआरएफ की तैयारी कर रहे हैं, sociology, philosophy, economics and even history, आपको karl marx को पढ़ना पड़ेगा। ह्यूमैनिटीज में karl marx तो नेसेसरी है। हर साल UPSC मेंस में बहुत सवाल पूछे जाते हैं, दो तीन सवाल तो रहते ही हैं, दो तीन बहुत हो गए, ठीक है। आराम से karl marx के या तो karl marx या फिर इनका कुछ रेलेवेंस, और karl marx को आपको कोट करना भी पड़ेगा। लेकिन karl marx की कुछ खामियां भी थी, और यही तो होता है ना। देखो, डायलेक्टिक मटेरियलिज्म या फिर आइडियलिज्म, अभी हम बताएंगे, सबकी बात करेंगे, ज्यादा अभी हम शुरुआत में नहीं करेंगे। तो सबसे पहले karl marx, इनकी थ्योरी बेस किस, किस पे बेस्ड थी? देखो ऐसा है कि आ, ये दुनिया को अगर आप देखो तो दुनिया में सबसे पहले क्या साम्राज्य है, ठीक है, एम्पायर्स। सबसे पहले तो सिविलाइजेशन, फिर एम्पायर, फिर राजा आए और फिर धर्म आया। धर्म जैसे जैसे आगे बढ़ा, अगर हम यूरोप की बात करें, भारत में भी वर्ण व्यवस्था, तो जो दबे कुचले लोग होते थे ना, जो मेजॉरिटी में रहते थे, जो निचले लोग होते थे, जो फोर्थ क्लास के लोग होते थे और जो मेजॉरिटी में सत्तर अस्सी परसेंट, उन पे बड़ी बर्बरता होती थी, ओके, दिक्कत होती थी। उसके बाद दोस्तों जमीनों का कंसेप्ट आया। बड़े बड़े लोग जो होते थे, जो वॉरलॉर्ड्स होते थे, इनफैक्ट जो राजा होते थे, जो मंत्री होते थे, वो क्या करते थे, जमीनों को अपने कब्जे में, कब्जे में ले लेते थे, ठीक है, जिसको बोला गया फ्यूडलिज्म। फ्यूडलिज्म से एक और, इससे पहले एक और व्यवस्था थी, जब साम्राज्य फैले, जब सिविलाइजेशंस थी, साम्राज्य, तो आपने स्लेव, दास प्रथा का नाम सुना होगा, स्लेव्स थे। हर राजा के पास स्लेव रहते थे, जो अमीर होता था वो दास रखता था। अब अगर आप कुल मिला के देखो तो इसमें हो क्या रहा है, ओल्ड व्यवस्था, अगर आप ओल्ड ट्रेडिशन को देखो तो इसमें जो छोटे लोग हैं, जिनके पास ज्यादा पैसा नहीं है, उनको दबाया जा रहा है, उनको कोई राइट्स नहीं है। और इनको अपने राइट्स लेने में दोस्तों छह सात सौ साल लग गए, बहुत साल लग गए, ये काफी वक्त तक चला। आज भी अगर आप देखें तो एक जनरेशन, जैसे एक इंसान जो है वो टायर का पंच, आ, प, मतलब पंचर बना रहा है, तो उसकी जनरेशन भी वही करेंगी। अभी कितना गलत है, इट्स नॉट राइट. तो हम ये देख रहे हैं कि जो क्लास कॉन्फ्लिक्ट है ना, वो आज से नहीं, बहुत समय से चलती आ रही है। और जब भी किसी छोटे इंसान ने आवाज उठाई, उसको मार दिया गया, दबा दिया गया। लेकिन पहले पावर इतनी ज्यादा होती थी, डेमोक्रेसी तो थी नहीं, तो आप आवाज नहीं उठा सकते थे। साथ ही साथ लोगों को दबाया जाता था धर्म के माध्यम से, है ना। धर्म भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, राइटियस कंडक्ट, लेकिन उसका इंटरप्रिटेशन कैसे हो रहा है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। भाई धर्म को कोई कैसे समझा रहा है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है।
उसके बाद दोस्तों फ्यूडलिज्म आया, सामंतवाद। फ्यूडलिज्म एक और खतरनाक, फ्यूडलिज्म जो है वो और क्रूर स्वरूप था। उसमें तो लोगों को स्लेव भी बनाया जाता था और लोगों को और खतरनाक तरीके से ट्रीट किया जाता था। फ्यूडलिज्म की बात करें तो यहां पे क्या होता था, बड़े बड़े जो फ्यूडल लॉर्ड्स होते थे, ठीक है, फ्यूडल लॉर्ड्स होते थे, जो सामंती होते थे, वो क्या, उनकी जमीन होती थी और उनकी जमीन, वो जमीन हथियाते भी थे। तो यहां पे जो पेजेंट्स होते थे, जो जमीनों में काम करते थे, उनकी दशा बहुत खराब थी। और जो यहां पे जो टेनेंट्स होते थे, जिनकी जमीन होती थी, जिनको फ्यूडल लॉर्ड्स बोलते थे, उनकी दशा बहुत बढ़िया थी और वो दिन रात काम करवाते थे। अगेन क्लास कॉन्फ्लिक्ट। और अल्टीमेटली आया कैपिटलिज्म। इसके बाद थर्ड स्टेज कैपिटलिज्म। कैपिटलिज्म में भी अगर आप देखो तो यहां पे जो क्लासिकल कैपिटलिस्ट हैं, क्लासिकल आप समझते हो ना, मतलब जो सबसे पुराने लोग आए थे जिन्होंने कैपिटलिज्म का कंसेप्ट दिया, जिसमें एडम स्मिथ थे। एडम स्मिथ की बात करें तो लेसे फेयर, फ्री मार्केट, जो प्रोडक्ट है उसको सरकार रेगुलेट ना करे, मार्केट को उसके हिसाब से छोड़ दो, अपने आप रेगुलेट कर देगा। और यहां पे कैपिटलिज्म को बहुत ही लिबरल बताया था, उदारवादी बताया था। एडम स्मिथ जो थे, वेल्थ ऑफ नेशन 1776 में लिखी और 1792 में एडम स्मिथ का देहांत हो गया। बहुत बड़े इंटेलेक्चुअल थे दोस्तों। इतना ज्यादा लोगों को दबाया जाता था कि जो इंटेलेक्चुअल्स भी, जो विचारधारक भी आते थे ना, ज्यादातर अमीर होते थे, 99% सबके सब अमीर, क्योंकि गरीबों को कोई राइट्स थे ही नहीं। जो निचले वर्ग के लोग थे, जो थर्ड या फोर्थ नोबिलिटी थी, मतलब थर्ड या फोर्थ क्लास था, उसको कुछ नहीं मिलता था। आप समझ रहे हैं? तो कैपिटलिज्म जो था वो लिबरल था, शुरुआती कैपिटलिज्म लिबरल था। अब शुरुआती कैपिटलिज्म लिबरल का क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि देखो, शुरुआत में मशीनें नहीं थी, साइंस का इतना डेवलपमेंट नहीं था, इंजीनियरिंग नहीं आई थी, लेबर के पास ताकत थी। देखो, सबसे क्रूर स्वरूप जो था ना, क्रूर स्वरूप, वो था स्लेवरी और फ्यूडलिज्म। स्लेवरी और फ्यूडलिज्म बहुत क्रूर था, इसमें लोगों को कोई राइट्स नहीं थे। अगर मैं एक बहुत अमीर इंसान हूं, मेरे पास जमीन है, मैं पकड़ के तुमको लेके आऊंगा, मारूंगा चार झापड़, बोलूंगा काम करो, काम करते रहो जब तक मेरी मर्जी है काम करोगे, पैसे भी नहीं दूंगा, ऐसे होता था। आप समझ रहे हैं? इस तरीके के, इस तरीके से होता था। तो फ्यूडलिज्म बहुत क्रूर था, कैपिटलिज्म फिर भी लिबरल था, क्योंकि यहां पे अब लोगों के पास ताकत आई, यहां पे लेबर्स आए। भाई कैपिटलिज्म मतलब क्या? लेबर्स का आना, काम करेंगे वो। कैपिटलिज्म मतलब पूंजीवाद, पैसा लगेगा। एक चीज और, वर्ल्ड History का लेक्चर उठाइए, कैपिटलिज्म क्या है, socialism क्या है, communism क्या है, नेजिज्म क्या है, फैसिज्म, सारी आइडियोलॉजीज मैंने समझाई है। आधे घंटे का लेक्चर आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो मैं आपसे उम्मीद ये करूंगा कि वो आप लेक्चर देखें, ये वाला देखें तो ज्यादा आपको समझ में आएगा। जिनको कैपिटलिज्म समझ में आता है तो कोई दिक्कत नहीं, बेसिक भी क्लियर है तब भी आप समझ जाएंगे। बहुत आसान से, आसानी से वैसे मैं समझाता हूं, मेरा टैलेंट है। <laughs> कोई बात नहीं, कभी कभी अपनी तारीफ कर लेनी चाहिए। एनीवे, तो कैपिटलिज्म की बात करें तो वो लिबरल था, ठीक है भाई। जहां पे भी कैपिटलिज्म है वहां आपको कोई डेमोक्रेसी देखने को मिलेगी। और शुरुआत में जो कैपिटलिज्म आया, शुरुआत में जो कैपिटलिज्म आया उसने क्या किया, उसने वाकई में लोगों को काम दिया। यहां पे अब लेबर के पास काम था, इंडस्ट्रीज बढ़ी, इंडस्ट्रीज बनी तो लेबर्स को काम मिला। और यही एडम स्मिथ ने बोला था जो शुरुआत के फिलोसफर थे। लेकिन दोस्तों जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया तब चीजें गड़बड़ हो गई। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में मशीनें लग गई। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन पे मेरा पूरा सेपरेट लेक्चर है, आप देख लीजिएगा। अब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन पे जब मशीनें लगी तब लेबर की ताकत चली गई। भाई जो मजदूर काम कर रहा है, पहले यहाँ पे मजदूरों को, भारत के साथ भी यही हुआ ना, डोमेस्टिक इंडस्ट्री बर्बाद हो गई थी भारत जब ब्रिटिशर यहाँ पे आए थे। तो क्या हुआ था कि जब मजदूर थे, जो मजदूर काम कर रहे थे यहाँ पे, अब उनको रिप्लेस कर दिया मशीन से। पहले मजदूरों के पास बार्गेनिंग पावर थी। भाई एक बात बताओ, सिंपल सी बात है, एक फैक्ट्री है, फैक्ट्री में सौ मजदूर काम कर रहे हैं, कोई मशीन नहीं है, तो मजदूर बोलेंगे हम बीस हजार रुपए लेंगे। इंसान बोलेगा, जो मालिक होगा बोलेगा हम नहीं देंगे, बोलेगा मत दो, जाओ भाड़ में जाओ, हम जा रहे छोड़ के, तुम्हारी मजदूर चला लेना अपनी फैक्ट्री। वो बोलेगा अरे अरे रुको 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 रुको, पच्चीस हजार ले लो, जाओ मत छोड़ के, लेकिन अब मशीन आ गई है। तो क्या बोलेगा, चले जाओ निकलो यहाँ से, हमारे पास मशीन है, बीस हजार क्या तुमको एक रुपया भी नहीं देंगे। तो मजदूर क्या बोलेगा, ऐसा मत करिए मालिक, एक रुपए दे दीजिए लेकिन हमको काम दे दीजिए। ये चीज हो गई थी, मजदूरों की बार्गेनिंग पावर चली गई थी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आने के बाद। मजदूर क्या करें, वो परेशान। और अब मजदूरों की दशा खराब होनी शुरू हुई, जो लेबर्स थे उनकी दशा खराब होनी शुरू हुई, और जो भी प्रॉफिट था वो सब डकार लेते थे कैपिटलिस्ट। शुरुआत में कैपिटलिस्ट में कैपिटलिज्म क्या था, अगर ओल्ड कैपिटलिस्ट की बात करें, क्लासिकल कैपिटलिस्ट, उन्होंने बोला नहीं सब बढ़िया है, कैपिटलिज्म समाज का उद्धार करने आया है, समाज का उद्धार करेगा। लेकिन जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया उसने क्लास डिवाइड कर दिया। यहां पे भी क्लास कॉन्फ्लिक्ट, लेबर और कैपिटलिस्ट के बीच में, बुर्जुआ और प्रोलेटेरिएट, सर्वहारा वर्ग और ये जो पूंजीपति हैं इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट, समझ गए। अब हम ये देखते हैं कि इसी दौरान एनलाइटनमेंट पीरियड आया, रेनेसा पीरियड, बड़ी बड़ी विचारधाराएं, अरे ये जागृत कर लो, ये चेतना जगा लो और सब कुछ बढ़िया, और तुमको डेमोक्रेसी चाहिए और फ्रीडम है तुम्हारे पास, नेचर ने तुमको बहुत सारे लॉस। हीगल आए, अगर हीगल नहीं होते तो karl marx नहीं होते। karl marx ने हीगल को बहुत अच्छे से स्टडी किया। karl marx का जन्म प्रूसिया में हुआ था और karl marx जो थे वो शुरुआत में ही रिलीजन से बहुत ही डिस्ट्रैक्ट हो गए थे। इनकी बायोग्राफी मैंने कवर किया, वैसे आप देखिएगा। तो शुरुआत में ही रिलीजन से बिल्कुल डिस्ट्रैक्ट हो गए थे, क्योंकि जब इन्होंने देखा कि इनके पिताजी कन्वर्ट हो गए हैं दूसरे रिलीजन में, मतलब प्रोटेस्टेंट में कन्वर्ट हो गए, तो इनका मूड खराब हो गया। उन्होंने बोला रिलीजन तो बिल्कुल गलत है, ऑपरेसिव है। karl marx religion को तो मानते नहीं थे, देश को भी नहीं मानते थे, स्टेट को भी नहीं मानते थे, किसी को नहीं मानते थे, वो पूरे नास्तिक थे karl marx. तो karl marx religion से बिल्कुल, उसके बाद फिर ये कॉलेज गए, कॉलेज में फिर वहां पे भी गलत संगत में पड़ गए। फिर ये जर्मनी यूनिवर्सिटी में इन्होंने, बर्लिन यूनिवर्सिटी में इन्होंने पढ़ाई की। बर्लिन यूनिवर्सिटी में जब पढ़ाई की तो हीगल, वहां पे जर्मनी में हीगल का बहुत बड़ा नाम था। हीगल ने डायइलेक्ट्रिक आइडियलिज्म का सिद्धांत दिया और हीगल ने बताया, हीगल ने बहुत बढ़िया चीज बताई कि जो थीसिस, जैसे मान लो कि उसने कोई थ्योरी दी और उसकी एंटीथेसिस दूसरी थ्योरी, इन दोनों को मिला दो तीसरी थ्योरी बन जाती है। समझ रहे हो? इसकी अभी हम बात करेंगे, अभी आपको समझ में नहीं आया होगा।
तो उसके बाद फिर जर्नलिज्म karl marx ने ज्वाइन किया। फिर karl marx की राइटिंग ऐसी थी कि जर्मन एम्पायर उस समय यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी 1871 में हो ही गया था और उस समय वॉर भी बहुत अनस्टेबिलिटी थी। दोस्तों ये समय जो है ना अठारह, 1818 में karl marx आ गए थे और 1830 के बाद karl marx बहुत एक्टिव हो गए, तो उन्होंने लिखना शुरू कर दिया था। और 1830 में अगर आप इर्द गिर्द देखें तो इधर इटली में क्रांति हो रही है, जर्मनी में आप देख रहे हैं कि बहुत दिक्कतें हैं, जर्मनी का यूनिफिकेशन चल रहा है, ऑटो वॉन बिस्मार्क आ गए हैं। तो ऐसा है ना कि karl marx की जो राइटिंग्स थी वो लोगों को जगाती थी। karl marx तो जो ढांचा इतने सालों से चला आ रहा था, कैपिटलिज्म का भी उदय हो गया था, देश प्रॉफिट कमा रहे तो उसको सीधा अटैक करता था, सरकार के खिलाफ जाएगा ये। तो सरकार ने तो बोला कि बेटा इनको तो पकड़ के मारेंगे, तो karl marx भागे। फिर फ्रांस में भी karl marx को बैन किया, जर्मनी में भी। You will be surprised to know, जब karl marx का देहांत हो गया, karl marx की नागरिकता ही नहीं थी, स्टेटलेस मरे हैं ये, नागरिकता थी ही नहीं, ना फ्रांस में ना जर्मनी में। तो लंदन में बेसिकली ये रहे, रहे काफी वक्त तक, 10 से 20 साल तक इन्होंने पढ़ाई की, एक कमरे में बंद लाइब्रेरी, बहुत किताबें पढ़ते थे karl marx. और उसके बाद विचारधारा लिखा, अपनी गर्लफ्रेंड से इन्होंने शादी की, पैसा बिल्कुल नहीं। 1883 में मार्क्स का देहांत हुआ और जब मार्क्स का देहांत हुआ दोस्तों तो इनके पास फूटी कौड़ी नहीं थी। और karl marx ने, karl marx बहुत ही दुखी होकर मरे थे, क्योंकि karl marx के आइडिया कहीं दुनिया में कहीं पे भी इंप्लीमेंट नहीं हुए और karl marx उस समय बहुत फेमस नहीं थे। लेकिन जब रशियन रेवोल्यूशन आया, karl marx को भगवान बना दिया। उसके बाद फिर ऐसे फेमस हुए karl marx की क्या बताएं, और आज भी karl marx बहुत फेमस है, सबसे बड़ा नाम जिन्होंने एक पूरी Ideology को ही जन्म दे दिया। तो ये इन ब्रीफ कहानी थी karl marx की। अब दोस्तों उस समय बहुत बड़े-बड़े थिंकर्स आते थे, लेकिन वो हवाई बातें करते थे, बातें बिल्कुल सही थी, अप्लाइड नहीं थी ना भाई। आपने कितनी बातें कर दी, फिलोसफी झाड़ दी, लेकिन इंसान तो अभी तक मर ही रहा है, लेबर की हालत तो वैसी की वैसी ही है, आप कितना भी कुछ कर दो। एक तो ये होता था ना कि ये जो लोग लिखते थे ये उन लोगों के लिए था जो बड़े इंटेलेक्चुअल होते थे। भाई लोग तो गरीब है ना, वो कहां से तुम्हारी बातों को समझेंगे। karl marx ने सब कुछ जमीन पे ले आया। वो karl marx ने बिल्कुल जमीनी हकीकत बयां कर दी। karl marx ने बोला है ना कि अब दुनिया को बदलने का वक्त आ गया है, इनकी कब्र पे भी यही लिखा है। इनके दोस्त थे फ्रीडरिक एंगल्स, दोनों ने मिलके सीधा कैपिटलिज्म पे चोट की, ठीक, सीधा कैपिटलिज्म पे चोट की। karl marx ने बोला ये जो कैपिटलिस्ट है ना, बड़े खतरनाक लोग हैं। देखिए जो अर्ली कैपिटलिस्ट थे और बाद में भी जो लोग आए, उन्होंने बोला कि देखो यार ठीक है, प्रॉब्लम है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से भी प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन एक काम करो, सब मिल बांट के खा लो, समझ रहे हो, सब एक प्रॉपर इक्वालिटी रखो, मिल बांटो। लेकिन karl marx ने बोला कैपिटलिज्म में बहुत बड़ी गलती है, कैपिटलिज्म एक बहुत बड़ी खोट है, कैपिटलिज्म में दिक्कतें हैं, कहां से मिल बांट के खा लो। कैपिटलिज्म खुद भी बहुत खतरनाक है, कैपिटलिस्ट खुद भी परेशान है, कहां से मिल बांट के खा लो। कैपिटलिज्म टिक ही नहीं सकता।
आप समझ रहे हैं? कैपिटलिज्म बढ़ा, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया, बार्गेनिंग पावर गई, लेबर के पास कुछ नहीं बचा, तो फिर फायदा क्या हुआ? इसमें डेविड रिकार्डो भी आए थे, डेविड रिकार्डो ने यह बोला था, सब देखिए यहां पे जो बाद में कैपिटलिस्ट आए वो अपने आप को जस्टिफाई करने में लग गए कि कैपिटलिज्म सही है। डेविड रिकार्डो ने बोला कि भैया देखो, अगर हम पैसा देंगे, ज्यादा पैसा देंगे तो जो वर्कर हैं वो जुआ में, शराब में लगाएगा, लेकिन अगर यही पैसा हम कैपिटलिस्ट को देंगे तो वो समाज का उद्धार करेगा, अपलिफ्ट करेगा। Karl Marx ने इसको बिल्कुल नकारा। ये सब प्री मार्क्सिस्ट ट्रेडिशन है जो मार्क्स से पहले आए थे, समझ गए? तो Karl Marx ने बोला कि ये जो कैपिटलिस्ट वादा करते हैं ये तो यूटोपिया है, ये कभी होगा ही नहीं। और Karl Marx एक साइंटिफिक थ्योरी में हमेशा बिलीव करते थे, आप समझ रहे हैं? तो जब Karl Marx आए उन्होंने बोला all the workers around the world unite. बहुत फेमस स्टेटमेंट है ना, पूरी दुनिया के वर्कर्स जहां पे भी हैं अब एकजुट हो जाओ। यह कहा Karl Marx ने, संसार को बदलने का अब समय आ गया है। अब अगर हम Karl Marx की बात करें, अब हम इनकी फिलोसफी पे आते हैं। अभी तक हमने बेसिक समझ लिया, बैकग्राउंड क्लियर हो गया। अब बोला क्या Karl Marx? सबसे पहले Karl Marx ने बोला कि there will be class struggle, हमेशा होगा क्लास स्ट्रगल। कैपिटलिस्ट, कैपिटलिस्ट कोई बुर्जुआ बोलते थे, ठीक है, पूंजीवादी, और जो सर्वहारा वर्ग मतलब जो आम लोग होते थे, जो वर्कर्स होते थे, उनको प्रोलेटेरिएट बोलते थे। और Karl Marx का मानना था ये जो राजा है, सरकारें हैं, धर्म है, ये सर्वहारा वर्ग को बेवकूफ बनाती है। The great pyramid Karl Marx ने पिरामिड बना के समझाया था। इसके सबसे नीचे होता है सर्वहारा वर्ग, प्रोलेटेरिएट, ऊपर मिडिल क्लास, उसके ऊपर जो मिलिट्री होती है, उसके ऊपर धर्म, फिर राजा। और ये सब ऊपर के जो लोग हैं ये प्रोलेटेरिएट को बेवकूफ बनाते हैं जो काम कर रहा है। देश का 90 टू 98% काम ये प्रोलेटेरिएट करता है, सर्वहारा वर्ग, लेकिन इनको कोई क्रेडिट नहीं मिलता, बल्कि इनको दबाया जाता है। Karl Marx साइंटिफिक socialism की बात करते थे। Karl Marx बताते थे कि कैपिटलिज्म अनजस्ट है, कैपिटलिज्म बहुत गलत है, पूंजीवाद सिर्फ प्रॉफिट के लिए काम करता है, और जब प्रॉफिट होगा, जहां पे प्रॉफिट आएगा वहां पे प्रॉब्लम होगी। कैसे प्रॉब्लम होगी? देखो ऐसा है कि आ, जब प्रॉफिट आएगा, जब पैसा आएगा, तो इंसान में क्या लालच भी आएगी, इंसान में क्या वॉयलेंस पे भी इंसान उतरेगा। प्रॉफिट कमाने के लिए हर चीज प्रॉफिटेबल, कैपिटलिज्म प्रॉफिट बेस्ड होता है। जैसे हॉस्पिटल्स हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल्स देखिए कितना पैसा लेते हैं, उनको मतलब थोड़ी ना आप मरे चाहे जिए, वो तो पैसा लेंगे। हर चीज का पूंजीकरण सही नहीं है। तो capitalism inheritably is unjust, capitalism के अंदर ही खोट है।
कंपटीशन पर बल दिया जाता है कैपिटलिज्म में, कंपटीशन होगा सब कुछ बढ़िया होगा, लेकिन कंपटीशन दोस्तों होता कहां है? धीमे धीमे मोनोपोली यहां पे स्टैब्लिश होती जाती है। आप समझ रहे हैं? तो यहां पे बोला सेल्फ एलियनेटेड, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट याद रखिएगा, पॉइंट लिख लीजिए। Workers are self alienated, proletariats are self alienate. अब इसका मतलब क्या? ये दोनों के लिए बोला इन्होंने, ये कैपिटलिस्ट के लिए भी बोला और वर्कर्स के लिए भी बोला, दोनों सेल्फ एलियनेटेड। वर्कर्स का क्या था? वर्कर्स का मतलब यह था कि देखो आप हो, अब अगर मान लो कि आप अपना काम कर रहे हो, जैसे मान लो कि आप IT industry में हो, अब आप वहां पे अपना काम कर रहे हो, लेकिन अगर आप काम को एंजॉय नहीं कर रहे हो तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि आपको मजा नहीं आएगी, आप एलियनेट हो जाओगे ना। अगर आप अपने काम को एंजॉय नहीं कर रहे हो तो आप हमेशा कटे कटे रहोगे, आप दुखी रहोगे, आप परेशान रहोगे। सिंपल सी बात है, काम को एंजॉय करना बहुत जरूरी है। अब आप काम को क्यों एंजॉय नहीं करोगे? इसके दो कारण हैं। एक तो आपके हिसाब का काम नहीं मिला, आप बनना चाह रहे थे पेंटर, कर रहे हैं नौकरी। दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट जो karl marx ने बताया, सरप्लस वैल्यू। सरप्लस वैल्यू मतलब क्या हुआ? यहां पे जो एक्स्ट्रा प्रॉफिट है ना वो ले जाते हैं ये कैपिटलिस्ट। मतलब, मतलब ये है कि आपने मेहनत की, आप एक IT industry में काम कर रहे हो और आपने बड़ी मेहनत करके एक फोन बनाया। अब वो फोन बाजार में कितने का बिकेगा? पंद्रह हजार, बीस हजार, और आपकी मंथली सैलरी कितनी है? तीस हजार। और ऐसे लाखों फोन बाजार में बिकेंगे, आपको कितना मिल रहा है? तीस हजार। फोन का प्रॉफिट कितना है? एक करोड़। किसके पास जाएगा ये? कैपिटलिस्ट के पास। आपको अपना पैसा ही नहीं मिल रहा है और वही फोन आप बाजार से बीस पच्चीस हजार का खरीदोगे। समझ रहे हो? यानी कि जो चीज आपने बनाई वही चीज आप बाजार में महंगे में खरीदोगे। कोयले के खदान का एग्जांपल ले लो। कोयले का खदान, एक जो वर्कर है वो कोयला निकालता है, कितनी मेहनत करता है, उसको कितना मिलता है? सात हजार, आठ हजार बस। और उसी से बिजली बनती है, आपके घरों में बिजली जाती है, और वही बिजली का बिल वो कोयले के खदान वाला भरता है। आप समझ रहे हैं? जो चीज वर्कर बना रहा है उसी के उसको दस गुने ज्यादा पैसे देने पड़ रहे हैं। तो ये होता है एलियनेशन। आपको अपने काम की कीमत नहीं मिल रही है। सरप्लस वैल्यू मतलब क्या? जो सरप्लस प्रॉफिट हो रहा है, जो ज्यादा पैसा आ रहा है वो कैपिटलिस्ट ले जा रहे हैं। सौ रुपए, मान लो सौ रुपए की कोई चीज है, अट्ठानवे नहीं सौ परसेंट, मान लो जैसे एक चीज बनाने में सौ परसेंट मेहनत लगी है और उसमें सौ परसेंट का सौ रुपए का प्रॉफिट हुआ है, तो अट्ठानवे रुपए आपके हैं, आपने मेहनत करके उस अट्ठानवे रुपए के प्रॉफिट को जनरेट किया है, लेकिन वो अट्ठानवे रुपए कौन ले जाएगा? कैपिटलिस्ट। आपको दो रुपए देगा। होना उल्टा चाहिए ना, आपको अट्ठानवे रुपए मिलने चाहिए और दो रुपए कैपिटलिस्ट को जो ओनर है। लेकिन होता क्या है, अट्ठानवे रुपए वो कैपिटलिस्ट ले जाता है और दो रुपए आपको मिलते हैं। इससे एलियनेशन का जन्म होता है। और यही कैपिटलिस्ट के लिए भी कहा भाई, कैपिटलिज्म अनजस्ट जो है ना, ये कैपिटलिज्म के लिए भी इन्होंने कहा, मतलब जो कैपिटलिस्ट है। अब भाई पैसा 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 पैसे का मतलब क्या है कि आप जितना ज्यादा प्रॉफिट प्रॉफिट करेंगे उतना ज्यादा लालच आएगा, वॉयलेंस आएगा, आपका मूड खराब होगा।
आप व्यवहार अच्छा नहीं करेंगे, अगर आप अपने वर्कर से व्यवहार अच्छा नहीं करेंगे तो आपका बिजनेस मॉडल श्रिंक होगा। जो कैपिटलिस्ट, जो बिजनेसमैन अपने वर्कर से अच्छा व्यवहार नहीं करता वो टिकते ही नहीं। और ज्यादातर आप देखेंगे प्रॉब्लम्स है, एम्प्लॉयज खुश नहीं है। अभी मॉडर्न कैपिटलिज्म में भी आप देखिए, ये भी कोई पहले जैसा ही है, ये बस चीजें बदल गई है थोड़ी। आज भी आपको बहुत सारे गरीब मिलेंगे, यानी कि अभी भी हम देख रहे हैं कि कैपिटलिज्म जो है, जो पूंजीवाद जो है, वो तो एक फेलियर ही साबित हुआ है। अगर भारत में 60 से 70% लोग गरीब हैं आज भी, तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हमने कुछ अचीव नहीं किया है। पूरी दुनिया में यही हालत है। 1% वर्सेस 99% की अमेरिका में डिबेट थी ना, 1% लोगों के पास पूरी पूंजी है और 99% के पास कुछ नहीं है। और ये जो पूंजी कमा रहे हैं ये 99% के बल पे कमा रहे हैं। एक पूरी कंपनी, एक कंपनी में जो एक आ, आ, कोई भी कंपनी हो उसमें 10 से 15 हजार अगर एम्प्लॉय काम करते हैं और वो एक इंसान की कंपनी है तो वो एक इंसान नहीं चला रहा है, वो 10 से 15 हजार एम्प्लॉयज की मेहनत है, लेकिन उनको नहीं मिलता है, वो एक इंसान को सब मिलता है। आप समझे? यही karl marx का कहना था कि जो सरप्लस ये है वो सब प्रॉफिट जो है ये, ये जो पूंजीवादी ये सब ले जाते हैं। अब इसी को इन्होंने बोला, अलग अलग स्ट्रक्चर्स की बात की, कैसे स्ट्रक्चर्स की बात की, यहां पे बोला कि जो ये पॉलिटिकल स्ट्रक्चर और इकोनॉमिक स्ट्रक्चर जो है, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर और इकोनॉमिक स्ट्रक्चर ये दोनों साथ साथ चलते हैं। मतलब देश कोई भी देश है, देखो हीगल ने, अब यहां पे हीगल की हम बात करते हैं, हीगल ने बहुत कुछ समझाया, हीगल की फिलॉसफी को karl marx आगे ले गए, लेकिन हीगल का क्रिटिसिज्म भी क्या, हीगल ने बोला था स्टेट जो है वो सुप्रीम है, स्टेट जो है एनलाइटेंड है, ठीक है, स्टेट जो करेगा वो आपको मानना पड़ेगा क्योंकि वो सबसे ज्यादा एनलाइटेंड है। जैसे देश जो कर रहा है, देश को सब पता है इतने समय से, जैसे भारत का इतिहास और कितनी अनस्टेबिलिटी हुई और उसके बाद हम यहां पे आए हैं, तो भारत में जो सरकार है उसको सब पता है, वो ऑलरेडी ऑलरेडी एनलाइटेंड है, हमारे पास कानून है, तो जो राज्य करेगा वो आपको मानना पड़ेगा। मार्क्स ने बोला बकवास, हटाओ ये सब, ये बिल्कुल गलत है। कैसे गलत है? karl marx ने बोला कि भैया देखो सब कुछ पैसे से चल रहा है और जो कैपिट-, जहां पे कैपिटलिज्म आएगा, कैपिटलिज्म जहां पे आया वहां पे पैसा आएगा और वहां पे पॉलिटिकल स्ट्रक्चर भी इंफ्लुएंस होगा, यानी कि जो पॉलिटिकल पार्टीज है, जो देश है, वो भी इन कैपिटलिस्ट के हिसाब से चलेगा। और ऐसा ही होता है बहुत से देशों में, ये कैपिटलिस्ट के हिसाब से ही, भाई कितने देशों में जो डेमोक्रेसी भी कितनी ज्यादा फंडिंग आती है, और इनफैक्ट कुछ ऐसी पॉलिसीज है जहां पे सरकार भी इन कैपिटलिस्ट का साथ देती है, इनके हिसाब से पॉलिसी बनाई जाती है। कई, कई देशों में, अमेरिका में भी ऐसा ही होता है, ठीक है। तो कैपिटलिस्ट, कैपिटलिज्म, ये जो इकोनॉमिक स्ट्रक्चर है और पॉलिटिकल स्ट्रक्चर, ये एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। आप समझ रहे हैं? तो हम कैसे स्टेट को जस्टिफाई कर रहे हैं, कर दें? अगर कोई स्टेट जो है वो ये बोल रहा है कि नहीं नहीं आ, ये जो इकोनॉमिस्ट हैं और इनके हिसाब से हम पॉलिसी, तो कैसे हम उसको जस्टिफाई कर दें? फिर तो स्टेट ही गलत बोल रहा है।
तो उन्होंने क्या बोला, इसके सॉल्यूशंस क्या है? Karl Marx ने बोला इसके सॉल्यूशंस ये हैं। ये मैं आइडियाज की बात कर रहा हूं, डेवलपिंग आइडियाज। Karl Marx ने तीन स्टेजेस बताई, ठीक है। कैपिटलिज्म क्या है? कैपिटलिज्म से देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि स्टेजेस क्या है। स्लेवरी, सबसे पहले हमारी स्लेवरी थी, फिर आया फ्यूडलिज्म, फिर आया कैपिटलिज्म, और अगली स्टेज आएगी socialism की। देखिए याद रखिएगा, communism जो है ना वो socialism का ही पार्ट है, लेकिन communism socialism से डिफरेंट है। अब वो देखिएगा मेरा chapter socialism, difference between socialism and communism, उसमें मैंने सब बताया है। तो ऐसा है कि Karl Marx ने यह बोला, देखो जहां बहुत ज्यादा कैपिटलिज्म होगा प्रॉफिट होगा, जहां प्रॉफिट होगा वहां ज्यादा एक्सप्लॉइटेशन होगा। मान लो कि ज्यादा प्रॉफिट हो रहा है तो जब पैसा आता है तो मूड खराब हो जाता है, दिमाग खराब हो जाता है। तो जब पैसा खरा, दिमाग खराब होगा तो क्या बिजनेस जो इंसान है, जो ओनर है, वो क्या बोलेगा, और ज्यादा एक्सप्लॉइट करो मजदूरों को, अभी बारह घंटे काम करो, अभी सोलह घंटे काम करो। ऐसा होता है, आप देखते हैं ना कितनी, आप आपके अगल बगल ही देख लीजिए यार, फैक्ट्रीज में देखिए ना क्या हालत है, बारह तेरह चौदह घंटे पैसे भी नहीं मिलते, मजदूरों की हालत आप देखिए। कितने सारे एग्जाम्पल्स हैं मेरे पास, भरे पड़े हैं। एनीवे आपने खुद भी एक्सपीरियंस ही किया होगा। तो बहुत एक्सप्लॉइटेशन होगा, ज्यादा एक्सप्लॉइटेशन होगा, एक टाइम पे इंसान का सैचुरेशन पॉइंट आता, अब मैं नहीं सह पाऊंगा, वो कर देता है क्रांति। सोशल कॉन्शियसनेस जिसको बोला था, social consciousness, collective collective consciousness, पूरे समाज जो भी सर्वहारा वर्ग है सबकी कॉन्शियसनेस एक साथ डेवलप होगी और क्रांति लेके आएंगे। यहां पे Karl Marx ने बोला सोल्यूशन क्या है इन सबके, तीन स्टेज। सबसे पहली स्टेज में क्या है, डायरेक्ट एक्शन करो, मतलब क्रांति ले आओ, क्रांति। अब जब हद से ज्यादा चीजें खराब हो जाएंगी तब देशों में क्रांति आएगी, और ये हर जगह क्रांति आनी चाहिए, ये सिर्फ कहीं एक जगह नहीं, ये पूरी दुनिया में क्रांति आए। और जब पूरी दुनिया में क्रांति आएगी यानी कि ओल्ड स्ट्रक्चर खराब खत्म हो जाएगा, कैपिटलिज्म खत्म, धर्म खत्म, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब कोई क्लास नहीं, कोई स्टेट नहीं। हालांकि वो थर्ड स्टेज में बताया था। सबसे पहला स्टेज है डायरेक्ट एक्शन, क्रांति लेकर, वो रक्तपूर्ण हो, कुछ भी हो, कैसे भी हो। आज की जो मॉडर्न क्रांति वो डेमोक्रेटिक तरीके से आती है, लेकिन Karl Marx ने बोला था सबसे पहले आपको क्रांति लानी पड़ेगी। दूसरी स्टेज है डिक्टेटरशिप ऑफ प्रोलेटेरिएट, प्रोलेटेरिएट की डिक्टेटरशिप। यहां पे क्रांति लाओ, जो ओल्ड स्ट्रक्चर है सरकार को उखाड़ के फेंक दो, और उसके बाद सर्वहारा वर्ग का ही पूरा कंट्रोल हो, प्रोलेटेरिएट जो है वो रूल करे, जो वर्किंग क्लास है वो रूल करे। और तीसरा इन्होंने बोला सबसे इंपॉर्टेंट स्टेज, स्टेज जब ये पहले दो स्टेज हो जाएं तो स्टेटलेस क्लासलेस सोसाइटी बनाओ। अब Karl Marx बोलते थे कैपिटलिज्म यूटोपियन विजन है और जो कैपिटलिज्म बोलता है वो नहीं, लेकिन ये जो थर्ड कंसेप्ट है ना Karl Marx का, स्टेटलेस और क्लासलेस, आपने कहीं पे भी ऐसा देखा है? नहीं ना। तो Karl Marx को खुद भी यूटोपियन बताया गया कि Karl Marx जो बताते हैं वो नामुमकिन है। दुनिया में कभी भी क्लास हमेशा क्लास रहेगी, हमेशा स्टेट रहेगा। ऐसा कोई भी देश नहीं है जहां पे स्टेटलेस और क्लासलेस सोसाइटी बन पाए। रशिया, रशियन रेवोल्यूशन आया 1917 में जब Karl Marx बहुत फेमस हुए, लेकिन रशियन रेवोल्यूशन में भी अगर आप देखें तो Karl Marx के आइडिया को प्रॉपरली इंप्लीमेंट तो किया नहीं गया। Karl Marx ने तो स्टेटलेस की बात की थी, लेकिन रशिया तो एक स्टेट बना, सोवियत बना। Karl Marx ने तो पार्टी की कोई बात नहीं की थी, पार्टीलेस, लेकिन लेनिन तो अपनी पार्टी लेके आया, बोल्शेविक पार्टी। बाद में लेनिन ने बोला ना वैनगार्ड सिस्टम, वो उन्होंने पूरा लेनिनिज्म दिया। Karl Marx को एक तरीके से उनकी फिलोसफी में थोड़ा सा तोड़ा मरोड़ा, लेकिन एक्चुअली में Karl Marx की जो प्रॉपर फिलोसफी है वो किसी देश ने इंप्लीमेंट नहीं की। तो इसीलिए Karl Marx के लिए ये बोला गया भैया कहीं पे भी क्लासलेस स्टेटलेस हो ही नहीं सकता, इंपॉसिबल है ये। ये खुद भी यूटोपियन है, Karl Marx ने सबको यूटोपियन बोला, लेकिन आपकी फिलोसफी भी यूटोपियन है। दूसरी चीज रेवोल्यूशन, क्रांति की बात की गई। देखिए जब ये आइडिया बढ़ रहा था, मार्क्सिज्म बढ़ रहा था, तो जो देश थे, जो कैपिटलिस्ट देश थे, वो पूंजीवाद की तरफ चले गए, इंपीरियलिज्म की तरफ चले गए, ठीक है, और जहां से लेनिन का उदय हुआ। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जो पूंजीवादी है, जो कैपिटलिस्ट देश है, वो दूसरे देशों में अब जाके यही करने लगे। अपने देशों के तो वर्कर्स को उन्होंने सेटिस्फाई कर लिया, उन्होंने बोला हम तुमको पैसा देंगे, लेकिन इंपीरियलिस्ट जो बाहर हम उपनिवेश कर रहे हैं वहां से पैसा लाके तुमको देंगे, परेशान मत हो। तो लेनिन ने बाद में बोला कि अरे ये खुद आप बाद में ये इंपीरियलिस्ट जो नेशंस है ना, ये खुद आप आपस में लड़ मरेंगे, तुम परेशान मत हो। ये चीज है। कहने का मतलब ये है कि Karl Marx अपने जीते जी तो Karl Marx ने कहीं पे भी क्रांति नहीं देखी, जो तीन स्टेजेस दिए कहीं पे भी ऐसा नहीं हुआ। लेकिन बाद में जब रशियन रेवोल्यूशन आया, फिर चाइना में आप देख रहे हैं, फिर सोवियत मतलब ये सोवियत अफगान वॉर, उसके बाद फिर वियतनाम वॉर, फिर कोरियन वॉर, अगर आप देखें तो उसमें पूरा मार्क्सिज्म की हमको छाया देखने को मिलती है। और मार्क्सिज्म ऐसा तो है नहीं, सक्सेसफुल तो बहुत था। क्यों? क्योंकि देशों ने अपने हिसाब, देशों ने अपने आप को बदल लिया, वो कैपिटलिस्ट से अब इंपीरियलिस्ट हो गए। हालांकि वो भी कैपिटलिज्म का ही एक स्वरूप है, लेकिन फिर भी अपने देशों में तो उन्होंने कम किया, दूसरे देशों में जाके करने लगे। कुछ वक्त के लिए इन्होंने कैपिटलिज्म को, कोर कैपिटलिज्म को अपने देशों में टाल दिया। ये आप समझे? तो मार्क्स तो सफल हुए ही, ये चीज है। और Karl Marx ने बहुत सारी किताबें लिखी हैं, दास कैपिटल सबसे इंपॉर्टेंट है, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो, जर्मन Ideology, ये सब किताबें लिखी, वो आप देख लीजिएगा। तो आई होप मार्क्सिज्म अप्रोच आपको समझ में आया होगा। मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से चीजों को समझाने की कोशिश है। ये लेक्चर था, खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.